नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज 9 December 2021 को मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव नजर आता है। Nifty 50 17,500 के ऊपर क्लोज हुआ है, 0.27% की तेज़ी दिखाई पड़ती है। निफ्टी बैंक हालांकि वीक हुआ है, 0.54% की गिरावट है, लेकिन 37,000 के ऊपर क्लोजिंग दिखाई पड़ती है, ये एक पॉजिटिव बात है। निफ्टी मिड कैप 0.6% ऊपर है, जिसके कारण एडी रेशियो हमें एडवांस के फेवर में जाता हुआ नजर आया। कॉमोडिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर गिरावट हो रही है। Crude oil 0.4%, natural gas 2.3%, gold 0.2% और सिल्वर में 0.6% की गिरावट नज़र आती है। करेंसी के बारे में बात करें तो रुपी आपको कंटिन्यूसली डेप्रिशिएट होता हुआ नजर आता है, रुपी में वीकनेस कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर स्लाइटली प्रॉफिट बुकिंग चलती हुई नजर आती है, बहुत बड़ा करेक्शन नहीं कह सकते, स्लाइटली यहाँ पर गिरावट नजर आती है। निफ्टी के इंट्राडे चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि आज की मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल देखने को मिली। शुरुआत हुई, गैप अप ओपनिंग हुई थी, उसके बाद एकदम से आपको गिरावट नजर आई, रिकवरी नजर आई, फिर से गिरावट हुई, फिर से रिकवरी नजर आई। तो आप देख पाएंगे यहाँ पर 1, 2, 3 और 4 मूवमेंट्स नजर आए हैं। फर्स्ट आपको गिरावट तेज़ी, गिरावट तेज़ी दिखाई पड़ती है। तो ऐसे चांसेस बहुत कम होते हैं कि 4 बार यहाँ पर मार्केट आपको इतना ज़्यादा वॉलेटाइल मूवमेंट करता हुआ नजर आए। लेकिन अच्छी बात यह है कि पॉजिटिव साइड पे, ऊपर की साइड पे आपको यहाँ पर मार्केट क्लोज होती हुई नजर आई है। कोई ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग ऊपर के लेवल से देखने को नहीं मिली, कुछ 20-25 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग ऊपर के लेवल से नजर आती है, जो कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है। 17,525 का लेवल आज के लिए तो 3 बार ये रेजिस्टेंस की तरह नजर आया है। डेली चार्ट के बारे में बात करते हैं तो आप देख पाएंगे डेली चार्ट पर हमें ये पता चलता है कि एकदम अपने रेजिस्टेंस जोन पर ही चल रहा है। ये 500 से 600 का जो पूरा जोन है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह नजर आता है। अगर ये लेवल हमें टूटता हुआ नजर आता है तो अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। 17,800 और 18,000 तक मार्केट हमें पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। ऑफकोर्स एक झटके में ही ऊपर नहीं जा पाएगा, एक झटके में आप चाहते हैं कि 18,500 पहुंच जाए तो उसके चांसेस कम नज़र आते हैं। जब भी मार्केट में ऐसा करेक्शन होता है तो बाद में धीरे धीरे मार्केट आपको ऊपर जाती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर 17,500 600 टूटता है तो हम यहाँ पर बुलिश होने के बारे में सोच सकते हैं। मार्केट में एक अच्छी तेज़ी हमें दिखाई पड़ सकती है, एटलीस्ट 17,800 और 18,000 के लेवल से हमें दिखाई पड़ सकते हैं। डेली आरएसआई के बारे में बात करें तो डेली आरएसआई में भी स्ट्रेंथ देखने को मिलती है। 50.04 का डेली आरएसआई है, तो जो वीकनेस चल रही थी वो खत्म हो गई है और ओवरऑल 50 का नंबर हम कह सकते हैं कि न्यूट्रल पोजीशन में नजर आता है। न्यूज़ के बारे में बात करें तो चाइना के एवरग्रैंड ने डिफ़ॉल्ट कर दिया है for first time as massive restructuring loans. तो आपको पता ही होगा बीच में बहुत ही ज़्यादा मुद्दा चल रहा था कि एवरग्रैंड अभी डिफ़ॉल्ट करने वाला है, कंपनी खत्म हो जाएगी। उसके बाद तो मार्केट ने उस पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन फिलहाल यहाँ पर एक्चुअली डिफ़ॉल्ट कर दिया है। तो ऑफकोर्स ये अच्छी बात नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है इन टर्म्स ऑफ साइज यहाँ पर।
टीसीएस रिलायंस के मार्केट कैप को मिला देंगे तो उससे ज़्यादा कर्जा इस कंपनी ने लेकर रखा है, तो उसका आपको डोमिनो इफेक्ट देखने को मिलता है। तो ऑफकोर्स इतनी बड़ी कंपनी अगर डिफ़ॉल्ट करती है तो इसे बहुत ही ज़्यादा नेगेटिवली लिया जा सकता है, लेकिन मार्केट को फिलहाल यहाँ पर कुछ ऐसी सिचुएशन दिखाई नहीं पड़ती है। मार्केट ने पहले यहाँ पर रिएक्ट कर दिया जब एक्चुअली डिफ़ॉल्ट नहीं किया था, अभी डिफ़ॉल्ट कर दिया है तो रिएक्शन क्या होता है मार्केट का ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन यहाँ पर जिस प्रकार से global indices S Nifty perform कर रहे हैं, कुछ खास इंपैक्ट इसका नज़र नहीं आता है। कैनफिन होम्स नेक्स्ट वीक यहाँ पर डिविडेंड के बारे में कंसिडर करने वाले हैं, तो अच्छी बात है, डिविडेंड मिल सकता है शेयर होल्डर्स को। रेलटेल को आपको 211 करोड़ का ऑर्डर मिला है फ्रॉम इरकॉन इंटरनेशनल, तो रेलटेल के लिए अच्छी बात है। H C L Tech Apo Bank to acquire German IT consulting firm, तो एच सी एल टेक के लिए काफ़ी अच्छी बात है। हमने कई बार IT stocks में डिस्कशन किया है, तो टी सी एस और एच सी एल टेक्नोलॉजीज ये दो एक अच्छी कंपनी मुझे नजर आती है जहां पर investing के बारे में सोचा जा सकता है। करंट मार्केट प्राइस भी मेरे हिसाब से अच्छे हैं जहां पर एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। स्टार हेल्थ ने अपना ओ एफ एस का जो साइज़ था वो रेड्यूस कर दिया है। आपको पता ही है स्टार हेल्थ का आईपीओ एकदम फ्लॉप शो हो गया था, पूरा आईपीओ भी सब्सक्राइब नहीं हुआ था। अभी आईपीओ आता है तो दो हिस्से होते हैं, एक होता है फ्रेश इक्विटी और दूसरा होता है ओ एफ एस। फ्रेश इक्विटी में ऑफकोर्स फ्रेश इक्विटी नए शेयर्स आते हैं और जो ओ एफ एस होता है पुराने इन्वेस्टर अपना माल बेच रहे होते हैं। तो तकरीबन 5250 करोड़ का ओ एफ एस था, उसे 800 करोड़ से रेड्यूस कर दिया है। तो ये एक पॉजिटिव बात नज़र आती है कि ओ एफ एस रेड्यूस हो चुका है। अभी फिलहाल ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बात करें तो वो कुछ 10-12% नेगेटिव में नज़र आता है। आज हमें आईटीसी में अच्छी तेज़ी देखने को मिली, चार साढ़े चार परसेंट स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आया। उसका रीज़न है कि ये एनालिस्ट की मीटिंग करने वाले हैं दिसंबर 14 को, फाइनेंशियल एनालिस्ट के साथ मिलने वाले हैं। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रही है कि अभी डी मर्जर की बात होगी, ऐसी कुछ चर्चा हो सकती है जिससे वैल्यू अनलॉकिंग होगी और शेयर प्राइस हमें ऊपर जाता हुआ नजर आए। तो अच्छी बात है, ऑलरेडी कंपनी तो अच्छी है लेकिन इतना ज़्यादा ये बिजनेस एक दूसरे में मिला हुआ है कि वैल्यू अनलॉक नहीं हो पाती है। डॉक्टर रेड्डीज़ और प्रेस्टीज बायोफार्मा ने कैंसर ड्रग को कमर्शलाइज करने के लिए एक पार्टनरशिप की एक पैक्ट साइन किया है, तो अच्छी बात है डॉक्टर रेड्डीज़ के लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.